नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। दोस्तों, डिफेंस पेंशन भोगियों को O R P to का Arrear कितना मिलेगा, इसके, इसको लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने 16 मार्च 2022 को बड़ा फैसला दिया था, जिसमें कहा था कि ओ आर पी टू का रिवीजन जो है 1 जुलाई 2019 से किया जाएगा और ये जो तीन सालों का Arrear है तीन महीने के भीतर भुगतान करके आपको देना है। ऐसे में दोस्तों 16 मार्च 2022 को यह फैसला आया था। अब दोस्तों केवल 10 से 15 दिन शेष बचे हैं। जी हाँ दोस्तों, 15 जून तक सरकार को, केंद्र सरकार को Arrear का भुगतान कर देना है। ऐसे में दोस्तों आज 25 तारीख हो गई और देखा जाए तो केवल मात्र 15 से 20 दिन केवल शेष बचे हैं। ऐसे में केंद्र सरकार को आपको Arrear का भुगतान कर देना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने केवल तीन महीने का ही टाइम दिया था। अब ऐसे में दोस्तों आपको Arrear कितना मिलेगा, O R P to का Arrear कितना मिलेगा, आपकी बेसिक पेंशन के हिसाब से आपको पूरी जानकारी दी जाने वाली है। दोस्तों आपको बता दूं कि अभी फार्मूला जो तय किया जा रहा है वो 8.50 का है। जी दोस्तों, मीडिया में तरह तरह की खबरें आ रही है। ऐसे में दोस्तों अगर 8.50 फार्मूले के हिसाब से आपका Arrear अगर कैलकुलेट किया जाता है तो हर एक पेंशन भोगी को कितना पेंशन, कितना Arrear मिलने वाला है आपको बता दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। इसके साथ ही साथ दोस्तों एक बात यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मीडिया में जो खबर चल रही है कि 8.50 जो है ये कैलकुलेट किया जाएगा इसके हिसाब से, तो बहुत सारे जो पेंशन भोगी हैं, पूर्व सैनिक हैं, उनको लग रहा है कि 8.50 Fitment factor लिया जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये Fitment factor नहीं है। ये 8.50 एक मल्टीप्लाई करने के लिए, एक कैलकुलेट करने के लिए फार्मूला तैयार किया गया है। इसके हिसाब से आपकी जो है ये पेंशन बढ़ने वाली है और Arrear इसके हिसाब से मिलने वाला है। तो फिलहाल दोस्तों ये मीडिया में खबर चल रही है, सरकार जो है, अब केंद्र सरकार जो है अपना कैलकुलेशन एक सप्ताह के भीतर देने वाली है, यानी कि मंडे तक आपके आपके सामने सरकार का जो Arrear टेबल है वो जारी हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों कुछ इसी हिसाब से आपको Arrear मिलने वाला है। तो दोस्तों एक लमसम अमाउंट हम लोग देख लेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि इसी तरह की जानकारी आपको इस चैनल पे मिलती रहती है। मात्र हमारा ही चैनल केवल सही और सटीक जानकारी देता है, पेंशन भोगियों की उम्मीद हमारा ही चैनल है। तो ऐसे में दोस्तों आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे सेट कर लीजिए, तभी मेरी वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप मेरी सभी वीडियो को वॉच कर पाएंगे। तो ये काम आप फटाफट तुरंत कर लीजिए। तो दोस्तों जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे बेसिक पेंशन का कॉलम दिया गया है। पहले मैं ये पूरा चार्ट आपको समझा दूं कैसा है ये। यहाँ पे बेसिक पेंशन यानी कि जो इस समय करंट में समझ लीजिए ये आपकी बेसिक पेंशन है। मान लीजिए ये आपकी बेसिक पेंशन है। तो नई बेसिक आपकी क्या हो जाएगी, आपको बता दूं कि O R O R P two में आपकी नई बेसिक का जो फार्मूला है वो लिया जा रहा है 8.50। तो ऐसे में दोस्तों 8.50 आपकी बेसिक पेंशन में 8.50 मल्टीप्लाई किया जाएगा और डिवाइड किया जाएगा 100 से। तो ऐसे में दोस्तों नई बेसिक बन गई अठारह हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपया। जी हाँ दोस्तों, अट्ठारह हज़ार चार सौ पैंतालीस आपकी नई बेसिक बन गई 8.50 के आधार पे। जी हाँ दोस्तों, आप समझ रहे हैं ना मैं क्या बता रहा हूँ। यहाँ पे आपकी बेसिक पेंशन है, उसमें हमने नई बेसिक कर दिया 8.50 से, वो बन गई आपकी नई बेसिक पेंशन बन गई अट्ठारह हज़ार चार सौ पैंतालीस। इस प्रकार से आपकी बेसिक बढ़ गई है एक हज़ार चार सौ पैंतालीस। जी हाँ दोस्तों, आपका डिफरेंस इतना निकल गया, यानी कि आपकी जो आप पा रहे हो और जो आप पाने वाले हो उसका डिफरेंस निकल गया यहाँ पे एक हज़ार चार सौ पैंतालीस आप, आपको मिल गया। अब दोस्तों आपकी बेसिक पेंशन तो बार बार नहीं बढ़ेगी, एक बार जो बढ़ गई 8.50 के आधार पे तो वो वही रहेगी। तो 1 जुलाई 2019 से मान लीजिए आप सत्रह हज़ार पा रहे थे और आपको पाना चाहिए था अठारह हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपये, तो इस प्रकार से एक हज़ार चार सौ पैंतालीस बढ़ गया आपका। तो ऐसे में दोस्तों 1 जुलाई 2019 से अब तक जुलाई जून 2022 तक कुल होते हैं 36 महीना। जी हाँ दोस्तों, कुल होते हैं 36 महीना, यानी कि तीन साल होते हैं। तो यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई कर दिया, जो डिफरेंस बढ़ा आपकी बेसिक में उससे मल्टीप्लाई कर दिया 36 से, तो कितना हो गया दोस्तों बावन हज़ार बीस रुपये, यानी कि बावन हज़ार बीस रुपये यहाँ पे आपकी बेसिक का डिफरेंस निकल गया, यानी कि बेसिक से केवल आपका Arrear इतना बन जा रहा है, केवल बेसिक से बावन हज़ार बीस रुपये, जिनकी बेसिक पेंशन उस समय सत्रह हज़ार रुपये थी। बात समझ गए आप दोस्तों, बेसिक केवल बेसिक का डिफरेंस यहाँ पे निकल गया है, बेसिक का ही Arrear बावन हज़ार बीस रुपये बन रहा है। अब दोस्तों निकालेंगे हम लोग DA का Arrear. जी हाँ दोस्तों, निकालेंगे क्या, DA का Arrear निकालेंगे। यहाँ पे बेसिक का डिफरेंस निकाल लिया। अब दोस्तों यहाँ पे अब हम लोग यहाँ पे तीनों कॉलम जो दिया गया है वो DA का Arrear दिया गया है। तो एक एक कॉलम को हम लोग बारीकी से समझते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2021 तक, याद कीजिए दोस्तों DA जो था फ्रीज था, तो हम लोग यहाँ पे 17% ही DA लिए हैं, क्योंकि दोस्तों 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2021 तक 17% DA हमको प्रोवाइड किया गया था। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो दोस्तों आप पाए हो पुरानी बेसिक पे 17% DA, लेकिन दोस्तों आपको पाना चाहिए था इस नई बेसिक के ऊपर सत्रह परसेंट DA पाना चाहिए था। आप दोस्तों पाए हो पुरानी बेसिक पेंशन के ऊपर सत्रह परसेंट DA इस पीरियड में एक जुलाई दो हज़ार उन्नीस से तीस जून 2021 के बीच। तो लेकिन दोस्तों आपको नई बेसिक के ऊपर सत्रह परसेंट DA पाना चाहिए था। तो यहाँ पे हमने उसका कैलकुलेशन करके निकाल लिया है, तो आपका ये दो सालों में एक जुलाई 2019 से लेकर 30 जून 2021 तक कुल होते हैं 24 महीना। तो 24 महीने का हमने DA का डिफरेंस निकाल लिया है। नई Basic के आप ऊपर पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे रुपया आया है 24 महीने का जो DA का। अब दोस्तों जुलाई 2021 से दिसंबर 21 का निकालेंगे। जुलाई 2021 से दिसंबर 21 का DA था 31 परसेंट। जी हाँ दोस्तों, इकतीस परसेंट DA उस समय था, तो इकतीस परसेंट DA DA जो है नई Basic के ऊपर निकाले और पुराने Basic पे आप पाए हो तो उसका जो पाए हो और जो आपको मिलने वाला है नई Basic के ऊपर DA, उसका डिफरेंस निकल गया दो हज़ार छः सौ सत्तासी रुपये। ये हुआ छः महीने का, इस पीरियड का हुआ जुलाई 2021 से दिसंबर 21 का। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, हमने दोनों निकाल लिया। अब बात कर लेते हैं जनवरी 22 से जून 22 का। जी हाँ दोस्तों, जनवरी 22 से जून 22 में DA हो गया था 34 परसेंट। तो ऐसे में दोस्तों आप पुरानी बेसिक पेंशन पे, यानी कि इस बेसिक पेंशन पे 34 परसेंट DA पाए हो, लेकिन आपको पाना चाहिए था इस नई वाली बेसिक पेंशन पे। तो नई वाली बेसिक पेंशन पे हमने कैलकुलेट किया है 34 परसेंट DA, तो हमको मिला है दो हज़ार नौ सौ सैंतालीस रुपये। इस प्रकार से छः महीने का डिफरेंस निकाल लिया, दो हज़ार नौ सौ सैंतालीस रुपये निकल गया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि आपकी बेसिक डिफरेंस, हमने बेसिक का अलग निकाला है और DA का अलग निकाला है। जी हाँ दोस्तों, बेसिक का अलग एरिया निकाला है और DA का अलग एरिया निकाला है। तो अब इसको हम लोग जोड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, बेसिक को जोड़ दिया और इसका डिफरेंस जोड़ दिया DA का, इसको, इसको भी जोड़ दिया और इसको भी जोड़ दिया, यानी कि चारों को जोड़ के जो आपका Arrear बन रहा है दोस्तों तिरसठ हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये बन रहा है। यानी कि सत्रह हजार जिनकी बेसिक पेंशन है उनको टोटल Arrear उनका बन रहा है तिरसठ हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये। अब दोस्तों इसमें खाली बेसिक और DA का ही डिफरेंस लिया गया है। अगर आपको एमएसपी अगर काउंट होती है तो उसका अलग निकलेगा तो और आपकी जो है Arrear बढ़ जाएगी। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे हम, हमने केवल काउंट किया है बेसिक और DA का डिफरेंस का Arrear Arrear. तो ऐसे में दोस्तों जो जिनका बेसिक पेंशन सत्रह हज़ार रुपये है तो तिरसठ हज़ार पाँच सौ इक्यावन रुपये उनके Arrear मिलने वाला है। अब ऐसे में तो दोस्तों बहुत लोग सोच रहे थे कि 8.50 गुणा भाग करने से बहुत ज़्यादा Arrear बन जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपका इतना ही Arrear बनेगा। 8.50 Fitment factor नहीं है, बल्कि एक, एक सभी चीज़ों को कैलकुलेट करके एक निर्धारित किया गया है कि इतने हिसाब से उनकी बेसिक पेंशन बढ़ाई जाएगी। तो 8.50 का बढ़ाने से यहाँ बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला है। सत्रह हज़ार जिनकी बेसिक पेंशन है तो तिरसठ हज़ार पाँच सौ इक्यावन रुपये हो जाएगी और नई बेसिक के ऊपर वो करंट में हर महीने पेंशन पाएंगे। दोस्तों एक तो ये हो गया एक बेसिक की बात। अब दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरी बेसिक की बात। अट्ठारह हज़ार अब जिनकी बेसिक पेंशन है तो मैं डायरेक्ट बताऊंगा, आपको फिर समझाऊंगा नहीं, आपने ऑलरेडी समझ लिया है मुझे लगता है, तो समझ लिया है तो बेल आइकन को जरूर दबाइए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अब मैं डायरेक्ट आपको बताऊंगा कि आपका कितना Arrear बनेगा। तो अठारह हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है थी उस समय तो सड़सठ हज़ार दो सौ उन्यासी रुपये बनेगा, लगभग लगभग सिक्सटी एट थाउजेंड। उन्नीस हज़ार का इकहत्तर हज़ार बनेगा। बीस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो चौहत्तर हज़ार बनेगा। इक्कीस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो अठहत्तर हज़ार बनेगा। बाईस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो बयासी हज़ार के लगभग Arrear बनेगा। तेईस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो पचासी हज़ार उनका Arrear बन जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जिनका यहाँ पे या, यहाँ पे मैंने एक लमसम बेसिक लिया है, तो आप जिनका बेसिक इसके आगे या पीछे है तो उनको एक लमसम समझना पड़ेगा। ऐसे में दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं छब्बीस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो लगभग लगभग उनका बनेगा सत्तानवे हज़ार, लगभग एक लाख Arrear बनेगा। सत्ताईस हज़ार जिनके बेसिक पेंशन है तो एक लाख नौ हज़ार चौंतीस रुपये। अट्ठाईस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो दस लाख क्या सॉरी एक लाख छियालीस हज़ार बनेगा। उनतीस हज़ार जिनकी बेसिक पेंशन है तो एक लाख आठ हज़ार बनेगा। तीस हज़ार जिनका बेसिक पेंशन है तो एक लाख बारह हज़ार, इकतीस हज़ार का एक लाख पंद्रह हज़ार, बत्तीस हज़ार का एक लाख उन्नीस हज़ार, तैंतीस हज़ार का एक लाख तेईस हज़ार Arrear बनने वाला है। दोस्तों यहाँ पे लगभग लगभग साठ से लेके साठ से लेके साठ हज़ार से लेके एक लाख सवा लाख तक Arrear बन रहा है, जो P B O P B O R हैं, यानी कि सिपाही, नाइक, हवलदार ये सब हैं, तो उनका इतना अमाउंट बन रहा है Arrear के रूप में। फिलहाल दोस्तों इसमें मैंने एम सी पी काउंट नहीं किया है, अगर वो काउंट होता है तो और ज़्यादा आपका Arrear बनेगा। फिलहाल दोस्तों आप वेट कर सकते हैं, एक हफ्ता के भीतर जो है आपका Arrear टेबल सरकार की तरफ से जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद मैं और वीडियो बनाऊंगा। तो फिलहाल दोस्तों इसमें जिनकी बेसिक नहीं है तो उनके लिए मैं एक अलग से और वीडियो बना के प्रोवाइड करूंगा। तो आप कमेंट में अपनी बेसिक टाइप कीजिए तो मैं समझ जाऊंगा और उस बेसिक के हिसाब से कैलकुलेट करके आपको बताऊंगा। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आया है। तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।